नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है MGCI के डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म में। मैं अरविंद शर्मा आज आपके सामने एग्रोनॉमी सब्जेक्ट लेकर आया हूं, जो AGRICULTURE कंपटीशन एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है, टॉपिक है। तो हम स्टार्ट करते हैं एग्रोनॉमी। अब एग्रोनॉमी अगर आ जाता है तो एग्रोनॉमी में सबसे महत्वपूर्ण जो चीज़ हमारे सामने आती है वो है क्रॉप कल्टीवेशन, फसलों की खेती। तो फसलों की खेती बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारे क्वेश्चन कवर करता है। आप लोगों के लिए मैं बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन एग्जाम के लिए लेकर आया हूं। वीडियो के साथ अंत तक जुड़े रहें, आपको बहुत महत्वपूर्ण जानकारी यहां पर मिलने वाली है। तो जैसे ही हम फसलों की खेती की बात करते हैं तो इसमें हमारे लिए जो सबसे महत्वपूर्ण फसल आती है वो है धान, जिसको हमने अंग्रेजी में कहा है पेडी। धान कहें, पेडी कहें, राइस कहें, एक ही बात है। याद रखना, ऐसी कोई एग्जाम नहीं है AGRICULTURE की जिसमें धान से क्वेश्चन ना आए। तो हम यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले धान, धान या पेडी। हम देखो सब AGRICULTURE स्टूडेंट हैं, मैं नॉर्मल बात आपके लिए नहीं करने वाला हूं कि धान वानस्पतिक नाम है ओराइजा सटाइवा, ग्रेमिनी फैमिली का आता है। ये सब बातें हम यहाँ नहीं करेंगे। हम सीधे जो महत्वपूर्ण प्रश्न आते हैं उसकी बात यहाँ पर करते हैं। जैसे इसका उत्पत्ति स्थान पूछा जाता है तो उत्पत्ति स्थान में दक्षिण पूर्व एशिया, और दक्षिण पूर्व एशिया के अंदर भी भारत व वर्मा, और अंदर अगर चले जाएं तो दक्षिण भारत। तो इस तरह से हमारे को देखना है। बड़े क्षेत्र की बात करेगा तो हम दक्षिण, दक्षिण पूर्व एशिया बोल देंगे। अगर वो कंट्री में, देश के अंदर आ जाता है तो भारत तथा वर्मा बोल देंगे। और यदि भारत के अंदर वो राज्यों की तरफ जाने लगता है तो हम कहेंगे दक्षिण भारत। गुणसूत्रों की संख्या अगर देखी जाए तो इसके अंदर है 24। धान और राइस, चावल और धान में जरा सा अंतर है। छिलके सहित अगर है तो हम उसे धान कहेंगे, छिलका हटा दो, बचा हुआ दाना क्या हो जाएगा, चावल हो जाएगा। तो ये हम बात करते हैं धान के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो आगे जैसे ही हम जाते हैं, यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण हम बात करते हैं, पॉइंट्स देखते हैं। धान ओराइजा वंश का स्वपरागित पौधा है, स्वपरागित सेल्फ पॉलिनेटेड है। वंश कौन सा है, ओराइजा। नाम में आपको मालूम ही होगा, ओराइजा सटाइवा। तो हम यहाँ पर देखते हैं वंश और जाति दो चीजों से मिलकर वानस्पतिक नाम बना होता है। पहला होता है वंश, दूसरा जाति। तो ओराइजा वंश का पौधा है और इसके दाने को कैरियोप्सिस कहा जाता है। यहीं पर आप देखोगे तीन प्रश्न बन गए। कैसा पौधा है तो स्वपरागित पौधा है। वंश कौन सा है तो ओराइजा वंश है। फिर हमने कहा दाना क्या कहलाता है तो दाना कहलाता है कैरियोप्सिस। फिर हम बात करें स्थिति देखें तो विश्व में उत्पादन की दृष्टि से चीन पहले स्थान पर आता है, भारत दूसरे स्थान पर आता है, जबकि क्षेत्रफल में मामला उल्टा हो जाता है। क्षेत्रफल में अगर हम बात करेंगे तो क्या होगा, भारत पहले स्थान पर आएगा और चीन दूसरे स्थान पर आएगा। उत्पादन में चीन पहला, क्षेत्रफल में भारत पहला। अगर हमारे देश की स्थिति देखी जाए तो हमारे देश में धान की खेती में पश्चिम बंगाल प्रथम है। पश्चिम बंगाल जो है धान की खेती में पहले स्थान पर आता है। जबकि हाइब्रिड राइस की बात करें, संकर धान की बात करें तो यहाँ मामला बदल जाएगा। इसमें पंजाब जो है पहले स्थान पर आता है। पंजाब में सर्वाधिक संकर धान की खेती होती है। आगे चलें तो भारत में क्षेत्रफल तथा उत्पादन दोनों ही दृष्टि से धान प्रथम स्थान पर आता है। भारत की प्रमुख जो खाद्यान्न फसल है वो धान है, जबकि विश्व की अगर देखी जाए तो विश्व की प्रमुख खाद्यान्न फसल हमने कहा गेहूं होता है। पूरे विश्व का 22% धान भारत में पैदा होता है। धान एक प्रमुख उत्पादक है धान का। इसके बाद हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, जिसे हम कहते हैं IRRI, I R R I, International Rice Research Institute. ये जो है फिलीपींस देश की राजधानी मनीला में है, अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान। जबकि हम बात करते हैं C R R I, Central Rice Research Institute, केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान, ये है कटक उड़ीसा में। कटक उड़ीसा में है ये। समझ में बात आ गई। जबकि हम यहाँ पर बात करते हैं D R R, Directorate of Rice Research. अगर हम बात करें धान अनुसंधान या चावल अनुसंधान निदेशालय, तो ये आता है हैदराबाद। याद रखना, यहाँ पर बड़ा कंफ्यूजन होता है। डी आर आर है ना, डायरेक्टोरेट ऑफ राइस रिसर्च आ जाए तो ये हैदराबाद हो जाएगा, जबकि सेंट्रल राइस रिसर्च आए तो कटक उड़ीसा हो जाएगा। यहाँ पर कंफ्यूजन होता है, कई बार हम उत्तर गलत लगा देते हैं, तो सावधान रहना है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। इसी तरह से हम आगे चलें तो आगे हमारे पास यहाँ पर कुछ और पॉइंट आए, जैसे भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसल धान है, ये अभी हमने बात की। याद रखना, हमको ऐसा लगता है कि हम गेहूं ज़्यादा खा रहे हैं, लेकिन हमारे लगने से नहीं है, हम ओवरऑल भारत की बात कर रहे हैं, तो भारत की प्रमुख खाद्यान्न फसल धान है, जबकि विश्व की क्या है, तो विश्व की प्रमुख खाद्यान्न फसल गेहूं है। यहाँ पर भी ध्यान ये रखना है, कई बार हमको ऐसा लग जाता है कि हमारे एरिया में जो चल रहा है वही प्रमुख है, तो समझना है।
भारत की संपूर्ण फसलों में से जल के संसाधन जो हैं उनका सर्वाधिक उपयोग धान में होता है। धान की जलमांग सर्वाधिक होती है, सबसे ज़्यादा पानी की आवश्यकता धान को लगती है, इसलिए हम कह रहे हैं कि सर्वाधिक जल संसाधनों का उपयोग धान की फसल के द्वारा ही होता है। आगे चलें तो धान में पान मुख रोग एक बीमारी है जो नत्रजन की कमी से, नाइट्रोजन की कमी से धान में पान मुख रोग होता है। इस रोग को पान मुख रोग क्यों कहा है, तो ये बात समझना जरूरी है। जैसे धान की जो पत्ती होती है, इस पत्ती के अंदर ऐसे धब्बे से बनते हैं, जैसे पान खाने के बाद आपका मुंह हो जाता है लाल, उसी तरह के इसमें धब्बे बनते हैं, इसलिए इस बीमारी को पान मुख रोग कहा जाता है। ये नाइट्रोजन की कमी से हो रहा है, इसलिए आपको ध्यान रखना है कि नाइट्रोजन की कमी होने नहीं देना है। इसके बाद लोहे की कमी, आयरन की अगर कमी हो जाती है धान में, तो इसको दूर करने के लिए फेरस सल्फेट का हम उपयोग कर सकते हैं। और फेरस सल्फेट जो है इसकी सांद्रता हमारे को बहुत कम रखना है, क्योंकि ये एक सूक्ष्म पोषक तत्व है, इसलिए शून्य दशमलव शून्य पाँच से शून्य दशमलव एक प्रतिशत होना चाहिए। चलिए एक बहुत ही फेमस क्वेश्चन की तरफ हम लोग आते हैं। पीएससी की एग्जाम हो, जेआरएफ की हो, चाहे हम बात करें pat की परीक्षा हो, चाहे आईसीआर की एग्जाम हो, चाहे एसएडीओ हो, आरएओ हो, एडीए हो, AGRICULTURE की एग्जाम हो, AGRICULTURE का क्वेश्चन आए तो उसमें एक बहुत ही फेमस क्वेश्चन आपको मिल जाएगा, धान का खैरा रोग। ये जो धान का खैरा रोग है ये होता है जिंक की कमी से। जिंक की कमी से धान में खैरा रोग होता है। अब क्योंकि जिंक की कमी से है इसलिए हम इसमें जिंक सल्फेट 20 से 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से डाल सकते हैं। ये जो खैरा रोग है इसको सबसे पहले डॉक्टर वाई एल नेने ने उन्नीस सौ छियासठ में पंतनगर में देखा था। अब यहां से प्रश्न कैसे आते हैं, खैरा रोग किस फसल का है? खैरा रोग धान का है। धान में जिंक की कमी से कौन सा रोग? खैरा रोग। धान में जो खैरा रोग हो रहा किसकी कमी से? जिंक की कमी से। फिर ऐसा पूछ लिया जाता है कि भाई खैरा रोग के नियंत्रण के लिए या उसको रोकने के लिए क्या करना है, तो जिंक सल्फेट डालना है। ऐसे कई तरह से ये प्रश्न पूछा जाता है घुमा के, लेकिन उत्तर एक ही है, खैरा रोग, धान, जिंक, तीन बातें आपको याद रखना है, मामला आपका क्लियर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसे बहुत सारे पॉइंट मैं आपके लिए लेकर आया हूं, आपको बताने वाला हूं। चलिए तो हम यहां पर देखते हैं अगला, धान के खेत में नीली हरी शैवाल ब्लू ग्रीन एल्गी के द्वारा 20 से 30 किलोग्राम तक नाइट्रोजन फसल को प्राप्त हो जाती है। बीजीए, इसको हम बीजीए ये एक बायो फर्टिलाइजर है, जैव उर्वरक इसे कहा जाता है। ये धान के अंदर नाइट्रोजन प्रदान करने का एक स्रोत है। 20 से 30 किलोग्राम तक नाइट्रोजन दे सकता है। ये धान के पानी भरे खेत में बड़ी आसानी से वृद्धि करता है, तो इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं। चलिए आगे चलें तो आपने नाम सुना ही होगा बासमती चावल। चावल के दानों के अंदर जो सुगंध होती है ये di acetyl one pyrroline, di acetyl one pyrroline रसायन के कारण होती है। कहीं कहीं कुछ किताबों में आपको ये डाई एसिटाइल आई पायरोलाइन भी मिल जाएगा, है ना, लेकिन ये जो है डाई एसिटाइल वन पायरोलाइन एक रसायन है, इसके कारण धान में सुगंध आती है। बासमती चावल, जैसे कहीं पे चावल बन रहे हैं बासमती, आपको पहले ही खुशबू आ जाएगी। तो वो खुशबू का कारण क्या है ये मैंने आपको बताया, डाई एसिटाइल वन पायरोलाइन। चलिए आगे बढ़ें तो धान में बौनेपन के लिए जो ड्वार्फ वैरायटी होती है, आजकल आपने देखा होगा कि बौनी और अर्धबौनी किस्में ही चल रही हैं, क्योंकि इनकी उपज ज़्यादा होती है और इनमें जो लॉजिंग होती है जिसको हम गिर जाना कहते हैं उसकी समस्या नहीं होती। तो ये बौनेपन के लिए कौन जिम्मेदार है? तो एक जीन है D G U gene, D G U gene. ये जो जीन है ये धान में बौनेपन के लिए जिम्मेदार है। और हम देखें कि विश्व में धान की प्रथम बोनी किस्म कौन सी है, तो विश्व में धान की प्रथम बोनी किस्म का नाम है T N one, Taichung native one, T N one Taichung native one, ये धान की पहली बोनी किस्म है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तीनों। बौनेपन का कारण कौन सा जीन है, ये सुगंध किसके कारण, पहली बोनी किस्म कौन सी है, ये सब पूछे जाने वाले प्रश्न हैं, आपको अलग-अलग परीक्षाओं में मिल जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। धान की जल उपयोग क्षमता सबसे कम होती है, जबकि जल उपभोग क्षमता सर्वाधिक होती है। देखो जरा, उपयोग क्षमता, यूज इफिशियंसी, मतलब पानी को लेना और अपने वृद्धि विकास में उस पानी का ज्यादा से ज्यादा उपयोग करना, ये कहलाता है जल उपयोग क्षमता। लेकिन धान ऐसा नहीं करती, धान में तो पानी भरा रहता है, मतलब पानी का उपभोग तो ज्यादा है, भरा हुआ है क्योंकि, लेकिन वो अपने वृद्धि विकास में उस पानी का उपयोग नहीं करता है, वो पानी व्यर्थ चला जाएगा। इसलिए हम कह रहे हैं कि उपभोग तो ज्यादा है लेकिन उपयोग क्षमता इसकी बहुत कम होती है। चलिए आगे चले। धान में खरपतवार नियंत्रण के लिए बहुत ही फेमस यहां पर हम बात कर रहे हैं, ये खरपतवार नाशी है।
ये जो है शाकनाशी खरपतवार नाशी है ब्यूटाक्लोर, ये धान में खरपतवार नियंत्रण के लिए बहुत फेमस है। याद रखना, ये क्वेश्चन भी कई परीक्षाओं में पूछा गया है। चलिए जल्दी जल्दी आगे बढ़ेंगे क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन मैं आप तक पहुंचाना चाहता हूं। ठीक है, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि जल्दी हम चल रहे हैं, आप वीडियो को पॉज करके बाद में इत्मीनान से भी देख सकते हैं, लेकिन समय कम है, जानकारी ज़्यादा देना है, इसलिए हम चलते हैं। चलो, धान के छिलके में 18 से 20 प्रतिशत तेल, राइस ब्रैन ऑयल, आजकल आप बहुत सुन रहे होंगे, ये वाला जो तेल है बोले स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा राइस ब्रैन ऑयल है, तो 18 से 20 प्रतिशत तक पाया जाता है छिलके में। चलिए आगे चले तो धान के खेत में पानी भरा रहता है और उसमें एक ही ओची एक विषाक्तता है, एक बीमारी समझ लो, एक शारीरिक विकार समझ लो, ये हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण होता है। अब इसमें क्या होगा उसको समझ लेते हैं। हाइड्रोजन सल्फाइड की मात्रा अगर धान के पानी भरे खेत में ज़्यादा हो गई तो हम देखते हैं कि जो धान की पौधे की जो जड़ें होती हैं, ये जो जड़ें हैं ये काली होने लगती हैं, काली पड़ने लग जाती हैं। ये जो जड़ें हैं ये ये जो है इसी को कहा जाता है अकी ओची। अकी ओची, ये जड़ें जो हैं इनका रंग काला होने लगता है। याद रखना किसके कारण ये हो रहा है, हाइड्रोजन सल्फाइड की विषाक्तता के कारण हो रहा है। चलिए आगे बढ़ें तो धान की जलमग्न किस्में, भाई धान की कुछ किस्में ऐसी हैं जिनके ऊपर पूरा पानी भरा रहे, है ना, कई दिनों तक, कई सप्ताह तक अगर पानी भरा रहेगा, ये पानी के अंदर डूबी रहेंगी तो भी इन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये किस्में हैं जल्दी जल प्रिया और पंकज, जल्दी जल प्रिया और पंकज। तो ऐसे क्षेत्र जहां पर बरसात में धान की फसल लगाई जाती है और कई बार बाढ़ आदि का पानी भर जाता है, तो वहां पर ये किस्में लगा देंगे, इनके ऊपर कई दिन तक पानी भरा रहे कोई फर्क नहीं पड़ता है। चलिए आगे हम बात करें तो धान की दो बड़ी महत्वपूर्ण किस्में बता रहा हूं मैं, अदोना घोरा और कामन सोर। इन किस्मों को I R R I international rice research institute ने विकसित किया है। इन किस्मों को, इनकी खासियत क्या है, इनमें नेचुरल 0.5% एन ए सी एल होता है। अरे नमक होता है, आपने सुना होगा आपके टूथपेस्ट में नमक है, उसी तरह यहां पर आपकी धान में नमक है। अब ये जो किस्म है ये क्यों बनाई गई थी, तो इनको सेना के लिए बनाया था, फौज, आर्मी। अब देखो भाई सेना है, सेना मान लो बॉर्डर पर है, युद्ध चल रहा है, अब वहाँ इधर युद्ध चल रहा है मान लो पाकिस्तान से, और हम देख रहे हैं कि यहाँ पर सेना लड़ाई कर रही है। अब सेना लड़ाई कर रही है तो उसके पास कुकर में चावल डालना, पकाना, दाल बनाना, फिर खाना, इतना टाइम नहीं होता।
क्योंकि 24 घंटे उनको तैयार रहना पड़ता है। तो इनके लिए ये किस्म बनाई, इसको क्या करना है, मात्र 30 मिनट तक पानी में भिगोना है और डायरेक्ट आप इसको खा सकते हैं। डायरेक्ट इधर युद्ध चलता रहेगा, इधर खाते रहेंगे, इस तरह से इसलिए बनाई गई। चलो इसके बाद एक और किस्म बता रहा हूं मैं महत्वपूर्ण। IARI Indian agriculture research institute ने बासमती चावल की किस्म पूसा 1509 विकसित की है। ये किसकी जगह विकसित की है? तो 2011 में उन्होंने किस्म विकसित की थी पूसा बासमती 1121, पूसा बासमती 1121। तो इससे भी 20 दिन कम है, मतलब बहुत कम समय में तैयार होने वाली किस्म है पूसा 1509। ठीक है दोस्तों, मुझे लगता है कि आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मिल रही है, बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट मैं आप तक यहाँ पहुंचा रहा हूं। चलो अब और आगे चलें तो आगे आता है धान के पौधों की रोपाई के पहले खेत में कीचड़ मचाते हैं। इस क्रिया को कहा जाता है पडलिंग या लेह, पडलिंग या लेह, या इसको लेवा भी कहा जाता है, गंदला, गंदला भी कहा जाता है। ये सब शब्द प्रयोग किए जाते हैं। अंग्रेजी में एक शब्द है पडलिंग, लेवा या लेह लगाना। ये आप यहाँ पर देख सकते हो, एक किसान जो है यहाँ पर पडलिंग की क्रिया कर रहा है। ये उसका खेत है, इधर उसने पौधे तैयार कर रखे हैं, यहाँ पर पानी भरने के बाद वो यहाँ पर जुताई कर रहा है ताकि कीचड़ मच जाए। ऐसा क्यों करते हैं वो आप यहाँ समझ लो, बड़ी आसानी से आपको क्लियर हो जाएगा। देखो जैसे ये खेत है, अब धान के खेत में हमको पानी भर के रखना है, तो मृदा के अंदर क्या होता है कि पतली पतली नलिकाएं होती हैं ऐसी, जिन्हें हम कैपिलरी ट्यूब, केशिकाएं भी कहते हैं। इन नलियों का काम क्या होता है, देखो ये दो तरह से काम करती हैं। जब मृदा की सतह के ऊपर पानी ज्यादा हो तो इन नलियों से पानी नीचे की तरफ आता है, जब ऊपर नमी समाप्त हो गई है तो नीचे वाला जो जल है इन नलियों से ऊपर जाता है। अब हमको तो धान के खेत में पानी भर के रखना है, लेकिन ये नलियां पानी को नीचे ले जाएगी, इसलिए हम क्या करते हैं, अरे धान की रोपाई के पहले यहां पर कीचड़ मचाकर इन नलियों को बंद कर देंगे, तो जल का, पोषक तत्वों का जो निक्षालन आदि होता है वो रुक जाएगा, इसलिए कीचड़ मचाते हैं। इस क्रिया को कहा जाता है पडलिंग, लेवा या लेह लगाना। चले आगे बढ़े तो धान में एक कीट का प्रकोप होता है जिसका नाम है गाल मिर्च, और गाल मिर्च के प्रकोप के कारण हमें धान में सिल्वर सूट, रजत प्ररोह, चांदी जैसा इसका तना आदि नजर आता है। ये यहां पर आप देख सकते हो, ये धान के खेत में रजत प्ररोह में इस तरह से आपको पत्ती, तने आदि नजर आएंगे। और किसके कारण है, तो ये है वो कीड़ा गाल मीज, इसके कारण ऐसा होता है, याद रखना।
रजत प्ररोह किसके कारण है? तो गाल मिज जो कीट है इसके कारण हो जाता है। चलिए आगे हम बढ़ें तो अब आगे एक और मैं बहुत महत्वपूर्ण चीज आपको बता रहा हूं कि धान के दाने या बीज में आप देखोगे दो चीजें होती, लेमा और पेलिया। लेमा और पेलिया, और एक साथ इनको बोलते हैं हल। जैसे कभी आपने देखा होगा कि धान में से जब चावल अलग करते हैं, या कई बार हम देखते हैं कि जैसे अभी दिवाली गई तो आपने देखा होगा धान की जो धानी होती है उसका प्रसाद हम लक्ष्मी माता को चढ़ाते हैं। उसमें कई बार आप देखोगे कि इस तरह से बीज में आपको नजर आएगा, अंदर से आपको उसका बीज दिखेगा और छिलका उसके साथ चिपका रहता है। तो ये जो छिलका है इसका, इसी को हल कहा है, और ये दो चीजों से मिलकर बना होता है, एक है लेमा और एक है पेलिया। ये आपको यहाँ नजर आ रहा होगा, ये अंदर आप देखोगे ये फूल है, बाद में यही बीज में बदल जाएगा। इसका ये वाला भाग है लेमा, ये वाला भाग है पेलिया, और दोनों एक साथ मिलकर क्या कहलाते हैं? हल। हल मतलब छिलका हो गया, और इसको हटा देंगे, इसको हटाने की क्रिया को हम क्या बोलेंगे? हॉलिंग। छिलका अलग करना, इस क्रिया को क्या बोलेंगे? हॉलिंग। समझ गए? लेमा और पेलिया इस तरह से ये बंद हो जाते हैं, ऐसे खुलेंगे। चलिए दोस्तों आगे आ जाएं तो धान में टुंगरो रोग, धान में एक टुंगरो रोग है, ये विषाणु जनित रोग है, वायरस द्वारा होने वाला रोग है टुंगरो। अब याद रखना कि वायरस जनित जो बीमारियां होती हैं, ये वायरस अपने आप नहीं फैलता है, इसका कोई ना कोई वाहक या वेक्टर होता है जो बीमार से स्वस्थ पौधे में बीमारी को फैलाता है। तो हम ये जो टुंगरो की बात कर रहे हैं, ये जो टुंगरो है इसको फैलाने काम करता है ग्रीन लीफ हॉपर, हरा फुदका जिसे हम बोलते हैं, ये ग्रीन लीफ हॉपर, ये जो है बीमार पौधे में जिसमें टुंगरो वायरस लगा है उस पौधे को पास जाएगा, पत्तियों को नुकसान पहुंचाएगा, फिर वहां से स्वस्थ पौधे में अगर आ गया तो टुंगरो हो जाएगा। इस तरह से ये टुंगरो आपको नजर आ रहा है, धान की पत्तियां इस तरह से पीली पड़ जाती हैं। ये है टुंगरो वायरस, टुंगरो वायरस का ये अटैक है। समझ गए? तो हरा फुदका इसको फैला रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे यहां पर एक प्रश्न आया, धान में सिंचाई की क्रांतिक अवस्था, इस अवस्था को हमने कहा बूटिंग अवस्था। बूटिंग अवस्था बाली निकलने के पहले, इस अवस्था में सर्वाधिक पानी की आवश्यकता होती है। ये अवस्था आपको यहां पर दिख रही होगी, ये जो अवस्था है ये बूटिंग अवस्था है। ये देखो बाली यहां पर निकल रही है, है ना, ये अवस्था बूटिंग अवस्था कहलाती है। इस समय सिंचाई की सबसे ज्यादा आवश्यकता होती है, नहीं तो उत्पादन में बहुत फर्क पड़ेगा।
इसी तरह से आगे चलें तो धान का प्रमुख कीट है गंधीबग। गंधीबग ये धान का प्रमुख कीट है। यहां पर आप देखो ये धान का प्रमुख कीट है। अब याद रखना यहां पर दो तीन प्रश्न बनते हैं। एक तो ये बना कि भाई गंधीबग धान का प्रमुख कीट कौन सा है, गंधीबग है। अब ये जो आक्रमण कब करता है, तो ये आक्रमण करता है दुग्धावस्था पर। दुग्धावस्था, मिल्किंग स्टेज, याद रखना दुग्धावस्था पर यह आक्रमण करता है। धान का बहुत ही प्रमुख कीट है गंधीबग। ये धान की बाली के दाने हैं दुग्धावस्था पर और ये उस समय आक्रमण करता है। समझ गए? तो गंधीबग धान का प्रमुख कीट है। आपको लगातार मैं केवल महत्वपूर्ण जो प्रश्न हैं जो पहले पूछे गए हैं केवल उनके बारे में बात कर रहा हूं। चलिए अब हम आगे बढ़ें तो आगे आता है धान के पौधे तैयार करना नर्सरी में। देखो धान की बुआई के दो तीन तरीके हो सकते हैं। एक तो हमने क्या किया, सीधा खेत में ले जाकर बीजों को बुरक दिया, ब्रॉडकास्टिंग कर दी। दूसरा क्या होता है कि हम सीड्रिल से धान के बीजों की बुआई कर दें। लेकिन अधिक उत्पादन के लिए, सुगंधित चावल के लिए धान के पहले पौधे तैयार किए जाते हैं और उन तैयार पौधों को कीचड़ मचे हुए खेत में, जो पडलिंग मैंने अभी आपको बताई थी, उसमें ले जाकर रोप दिया जाता है। तो ये पौधे तैयार करने के लिए मुख्यतः हम दो विधियों का इस्तेमाल करते हैं, भीगी विधि और डेपोक विधि। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वेट बेड है, ये ड्राई बेड है, डेपोक विधि है, है ना, ये मॉडिफाइड बबल ट्रे टाइप, ये अलग-अलग विधियां हैं। दो विधियां मुख्य हैं जिनकी मैं आपसे यहाँ चर्चा करने वाला हूँ, भीगी विधि और डेपोक विधि। चलिए देखते हैं इन विधियों में क्या होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं भीगी विधि। भीगी विधि में क्या करना है, बहुत ही सिंपल तरीका है। जो हमारा खेत है, जैसे हमारा खेत है, इस खेत में हमारे को धान की रोपाई करना है। मान लो एक हेक्टेयर का खेत है, हमने खेत का यहाँ पर एक बटे दस से एक बटे बीस हेक्टेयर ये वाला हिस्सा ले लिया। इसमें हम धान की नर्सरी तैयार करते हैं, ये आपको यहाँ नजर आ रहा होगा। अब यहाँ पर नर्सरी हम तैयार करते हैं तो ये उसकी लंबाई चौड़ाई यहाँ पर दी हुई है, ये ज़्यादा महत्वपूर्ण बात नहीं है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि एक हेक्टेयर में धान की फसल अगर लेना है तो एरिया कितना लेंगे, तो हेक्टेयर का एक बटे दस से एक बटे बीस या पाँच सौ से एक हजार वर्ग मीटर की नर्सरी लेंगे। इसमें भी ज़्यादा महत्वपूर्ण यह है एक बटे दस या एक हजार वर्ग मीटर में नर्सरी तैयार करेंगे, ये एक हेक्टेयर के लिए पर्याप्त होगी। समझ गए? और बस कीचड़ मचे हुए खेत में ले जाकर इनको रोप देंगे। समझ गए? कब रोपना है, किस उम्र पर रोपना है, ये मैं अभी आपको आगे बताने वाला हूं। चलिए, पहली विधि हो गई। दूसरी विधि की तरफ मैं आता हूं, इसका नाम है डेपोक विधि। डेपोक विधि आजकल बड़ी फेमस है। ये मनीला शहर जो है फिलीपींस का, जहां पर हमने पढ़ा था इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट है, वहां से विकसित किया गया। इसमें हम बिना मृदा के पक्के फर्श पर धान के पौधे तैयार कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ देख रहे हो, ट्रे के अंदर धान के पौधे तैयार किए, मिट्टी वगैरह की जरूरत नहीं है। हमें करना क्या है, सबसे पहले बीज लेंगे और 10-12 घंटे के लिए इन बीजों को पानी में भिगो देंगे। वहां से निकालकर हम पक्के फर्श के ऊपर इसकी एक परत बिछाएंगे और ये परत होगी एक सेंटीमीटर मोटी, और फिर इस परत को पॉलीथीन सीट से ढक देंगे। पॉलीथीन के द्वारा ढक दिया जाता है। और इस तरह से आप देखोगे कि मात्र 11 से 14 दिन, या ऐसा कहें कि 12 दिन में धान के पौधे तैयार हो जाएंगे। मात्र 12 दिन में धान के पौधे तैयार हो जाएंगे। और नर्सरी कितनी जगह में, मात्र 30 से 40 वर्ग मीटर में नर्सरी पर्याप्त हो जाएगी। भीगी विधि में क्या देखा था, 1000 वर्ग मीटर में नर्सरी बनाई, वो भी खेत में, मतलब उतना हिस्सा जो है वहां कीचड़ नहीं मचा पाएंगे। लेकिन यहां हम क्या देख रहे हैं, 30 से 40 वर्ग मीटर में घर में, फर्श में, कहीं पर भी हम पौधे तैयार कर सकते हैं और मात्र 12 दिन में पौधे रोपाई के लायक तैयार हो जाएंगे। इंडिया में, हमारे देश में ये सबसे ज़्यादा चलती है। कहाँ पर? आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा इसका इस्तेमाल किया जाता है। समझ गए? चलिए इसी में आगे बढ़ते हैं। अब पौधों की रोपाई कब करना है, भीगी विधि में मुख्य रूप से बात हो रही है। डेपोक में तो हमने पढ़ ही लिया कि 12 दिन में तैयार हो जाएगा, लेकिन भीगी विधि की अगर बात करें तो खरीफ के लिए हम देखते हैं 20 से 25 दिन में, मात्र 20 से 25 दिन में पौधा तैयार हो जाएगा। रबी की अगर फसल है तो धान को रबी में भी लगाते हैं तो वहाँ पर समय ज़्यादा लगता है, 30 से 40 दिन की आयु पर पौधे तैयार हो जाएंगे। समझ गए? अब अगर आपको याद नहीं है समय तो दूसरा तरीका है, पौधे की ऊंचाई जब 15 सेंटीमीटर हो जाए या इनमें 3 से 4 पत्तियां आ जाए तब हम इसकी रोपाई कर सकते हैं। फिर करना क्या है, तो हमें एक स्थान पर 2 से 3 पौधे लगाना है। 2 से 3 पौधे, या ऐसा कहें कि 3 पौधे एक स्थान पर रोपे जाते हैं। समझ गए? अब यहां पर एक बात और याद रखना, एक क्वेश्चन आता है, देरी से अगर बुआई कर रहे हैं।
या फिर हमने कहा लवणीय मृदाएं हैं, तो वहां पर देरी से बुआई करने पर लवणीय मृदाएं अगर हैं तो वहां पर चार पौधे एक स्थान पर रोपे जाते हैं। याद रखना, कितने पौधे रोपना है तो दो से तीन रोपना है, रेंज में आए तो। अगर वो दो तीन चार ऐसा लिख दे तो तीन लगाना है, और यदि वो बोल दे कि देरी हो गई बुआई में, लवणीय मृदा है, तो वहां पर चार पौधों की रोपाई की जाती है। ये इस तरह से, ये देखो कीचड़ मचे हुए खेत में ये किसान पौधों की रोपाई कर रहे हैं। तो इस तरीके से पौधों की रोपाई की जा सकती है। समझ गए? आगे चलते हैं। अब एक जो है आधुनिक तरीके पे आता हूं। सबसे आधुनिक तरीका श्री, बहुत प्रश्न आए इसमें से। श्री, ये जो श्री है इसको हम हिंदी में कहते हैं सघन धान प्रणाली। सघन धान प्रणाली इसे कहा जाता है। इसे अंग्रेजी में अगर पूरा हम देखें तो ये हो जाएगा system of rice intensification, system of rice intensification Shri. सबसे पहला प्रश्न तो यही बन जाता है, श्री का संबंध किससे है? तो श्री का संबंध है चावल से। सिस्टम ऑफ राइस इंटेंसिफिकेशन, सघन धान प्रणाली इसे कहा जाता है, और इसी को मेडागास्कर भी कहते हैं। तो मेडागास्कर आ जाए, श्री आ जाए, दोनों का मतलब एक ही है। इसे मेडागास्कर इसलिए कहा जाता है क्योंकि दक्षिण अफ्रीका के मेडागास्कर द्वीप में इस विधि का विकास हुआ था। कौन ने किया? तो इस तकनीक का विकास किया था उन्नीस सौ तिरासी में फादर हेनरी दे। फादर हेनरी दे, इन्होंने उन्नीस सौ तिरासी में दक्षिण अफ्रीका के मेडागास्कर द्वीप में इस विधि का विकास किया। इसीलिए ये जो विधि है इसे मेडागास्कर विधि भी कहा जाता है। इस विधि में धान की बीज दर होती है मात्र छह से आठ किलोग्राम, मात्र छह से आठ किलोग्राम। इतनी कम बीज दर क्यों है? उसका कारण यह है कि यहां पर फसल अंतरण होता है पच्चीस गुना पच्चीस सेंटीमीटर। अरे वर्गाकार विधि भी इसे कहा जाता है। वर्गाकार क्यों? क्योंकि पौधे से पौधे और कतार से कतार की दूरी समान है, पच्चीस गुना पच्चीस सेंटीमीटर। प्रति हेक्टेयर पौधों की संख्या अगर देखें तो एक लाख साठ हजार पौधे यहाँ पर लग रहे हैं। और हम देखते हैं यहाँ पर कि सात से आठ दिन बाद हम यहाँ पर रोपाई पौधों की कर सकते हैं, मात्र एक सप्ताह में, और एक स्थान पर एक पौधा।
वन प्लांट पर हिल, एक स्थान पर एक पौधे की रोपाई की जाती है। क्योंकि फसल अंतरण ज़्यादा है और एक ही पौधा लगा रहे हैं, इसलिए इसकी बीज दर इतनी कम है। यह आधुनिक विधि है। कई बार इसमें से प्रश्न आए, ध्यान रखना है, ध्यान से इसको पढ़ना है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अब हम लोग आ जाते हैं धान की बुआई, या ऐसा कहें कि धान की फसल। हमारे देश में धान की जो फसल है, क्रॉप है, वो तीन क्रॉप ली जाती है, तीन बार फसल ली जाती है। अगेती धान, वर्षा ऋतु की धान और ग्रीष्मकालीन धान। लेकिन धान में इनके अलग-अलग नाम चलते हैं। अगेती को ऑटम या ओस, ऑटम या ओस भी कहा जाता है, ऑटम ज़्यादा उपयोग करते हैं। जबकि वर्षाकालीन धान को अमन या विंटर, यहाँ अमन ज़्यादा चलता है, और ग्रीष्मकालीन को बोरो या बसंत, यहाँ बोरो ज़्यादा चलता है। ये हो गया। तीनों की बुआई और कटाई का समय अलग-अलग है। अगेती धान की बुआई होती है मई जून में, जबकि कटाई की जाती है सितंबर अक्टूबर में। कटाई सितंबर अक्टूबर में करेंगे, बुआई कब होगी? मई जून में। लेकिन इसके लिए हमारे को बरसात के पहले कीचड़ मचाने के लिए, खेत में पानी भरने के लिए बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता लगेगी। इसीलिए हमारे देश में प्रमुख धान कौन सी है? वर्षा ऋतु की धान। अमन जो है ये हमारे देश में प्रमुख है, हमारे देश में प्रमुख अमन है। कारण क्या है कि ये बरसात पर आधारित है, पहले से सिंचाई की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसकी बुआई जून जुलाई में होगी और कटाई कब होगी? तो कटाई की जाएगी नवंबर दिसंबर में। जबकि तीसरी धान आती है जिसे हमने कहा है बोरो या बसंत, इसकी बुआई नवंबर दिसंबर में होगी। नवंबर दिसंबर में बुआई करते हैं और कटाई मार्च अप्रैल में करते हैं। और इसमें एक बहुत अच्छी बात यह है कि इसका प्रति हेक्टेयर उत्पादन अधिक होता है। एक हेक्टेयर के उत्पादन की बात करें तो इसका उत्पादन अधिक होता है, फिर तो यही धान सबसे ज़्यादा होना चाहिए। लेकिन ग्रीष्मकालीन है, सोच लो पानी कितना ज़्यादा लगेगा, इसलिए उत्पादन प्रति हेक्टेयर ज़्यादा है। फिर भी हमारे देश की प्रमुख धान कौन सी है? तो अमन या विंटर हमारे देश की प्रमुख धान मानी जाती है। अरे समझ में बात आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। पौधों की रोपाई तो कर दी, अब रोपाई के बाद क्या करना है? तो रोपाई के बाद हमें धान के खेत में पानी भर के रखना है। 20 दिन तक खेत में जल स्तर होगा 3 सेंटीमीटर। 20 दिन तक रोपाई के बाद 3 सेंटीमीटर रखना है। इसके बाद बौनी किसमें है?
तो उनके लिए 5 से 7 सेंटीमीटर, और अगर ऊंची किस्में हो जाती है तो 10 से 15 सेंटीमीटर हमारे को पानी का स्तर बनाए रखना है। समझ गए? ये धान की तीन फसलें हो गई जो हमारे देश में चलती हैं। चलिए आगे आ जाएं तो आगे आ गया संकर धान, हाइब्रिड राइस। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि पश्चिम बंगाल प्रथम है, लेकिन संकर धान में पहले स्थान पर पंजाब आता है। संकर धान का विकास अगर किया की बात करें तो सबसे पहले 1970 में चीन में इसका विकास हुआ। संकर धान का विकास 1970 में चीन में हुआ और इससे संबंधित जो व्यक्ति हैं उनका नाम है professor Yuan Longping. Professor Yuan Longping जो है ये इसके जनक माने जाते हैं। जबकि भारत में संकर धान के रूप में उन्नीस सौ चौरानवे में ए पी एच आर वन ये वाली किस्म आई। ये व्यावसायिक रूप से मानी जाने वाली प्रथम संकर किस्म है, उन्नीस सौ चौरानवे में आई। और भारत में संकर धान जो है इसका श्रेय जाता है ई ए सिद्दीकी। ई ए सिद्दीकी जो है इनको भारत में संकर धान का जनक बोल सकते हैं। संकर धान विकास करने का श्रेय इन्हीं को दिया जाता है। अब ये जो संकर धान होती है इसकी बीज दर होती है 15 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, मात्र 15 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर बीज दर इसकी, और इसमें एक स्थान पर एक ही पौधे को लगाया जाता है, एक स्थान पर एक ही पौधे को लगाया जाता है। हमारे यहाँ जो आई सी ए आर है, यहाँ पर संकर धान विकास विकसित करने के लिए जो परियोजना शुरू हुई थी वो उन्नीस सौ नवासी में ही प्रारंभ हो गई थी, लेकिन सफलता उन्नीस सौ चौरानवे में जाकर मिली। ये पहली किस्म ए पी एच आर वन विकसित की गई। बाद में और कई किस्में आई, जैसे D R R H one, A P R H one two, K R H one two, M G R आ गया है ना। इसके अलावा N D R H three, J R H चार पाँच, सह्याद्री, ये सब हमारे देश में धान की प्रमुख संकर किस्में हैं। तो ये हो गया संकर धान। चलिए <clears throat> अब हम बहुत इंपॉर्टेंट चीज पर आ गए। इसमें से कई प्रश्न बनते हैं एक साथ। मैं धान की बहुत सारी जानकारी आपके लिए लेकर आया हूं। देखिए यहां पर हम बात करते हैं बुआई का समय। सीधी बुआई करना है डायरेक्ट, तो मई मध्य जून से मध्य जुलाई के बीच में कर देंगे। रोपाई करना है तो जुलाई का प्रथम सप्ताह, क्योंकि पौधे को तैयार होने में भी थोड़ा टाइम लगता है। फसल अंतरण की बात करें तो 20 गुना 10 से 15 सेंटीमीटर, जबकि हमने श्री मेथड में एसआरआई में अभी पढ़ा था 25 गुना 25, समझ गए।
बीज दर की बात करें, सीधी बुआई में 80 से 90 किलोग्राम, रोपाई में इसका आधा 40 से 50 किलोग्राम, डिबलिंग मेथड हो तो 60 से 70 किलोग्राम। जबकि श्री में हमने पढ़ा था कितना, मात्र 6 से 8 किलोग्राम। सी मेथड जो श्री मेथड है 6 से 8 किलोग्राम, और संकर में हमने पढ़ा था 15 किलोग्राम। फिर आ जाते हैं सिंचाई संख्या, तो 6 से 9, सिंचाई संख्या 6 से 9 हो सकती है। वर्षा आधारित में कम रहती है, बाकी अगर टाइम पे लगाओगे तो बढ़ जाती है। फसल की अवधि 90 से 140 दिन, कौन सी आपने किसमें लगाई उसके ऊपर ये अवधि डिपेंड करेगी। उपज की अगर बात करें तो सिंचित में 35 से 40 क्विंटल, असिंचित में 20 से 30 क्विंटल। यह औसत उपज की हम बात करते हैं, बाकी इससे ज़्यादा भी उपज हो जाती है, कुछ किस्मों की इससे कम भी हो सकती है, लेकिन एवरेज की बात चल रही है यहाँ। मिट्टी का प्रकार चिकनी मृदा या चिकनी दोमट, चिकनी मृदा, चिकनी दोमट। इसके अलावा लेटराइट जो मृदा होती है, ये मृदा भी धान के लिए उपयुक्त होती है, है ना। चिकनी दोमट मृदा बहुत अच्छी है, चिकनी में भी लगा सकते हैं। तो ये हो गई धान की बुआई, फसल अंतरण, इसके अलावा बीज दर कितनी है, अवधि, सिंचाई। अब हम यहाँ आगे बढ़ते हैं। आगे आया भाई बीमारी का नाम। तीन बीमारियां यहाँ पर जो हैं उनकी मैं चर्चा करूंगा। पहली बीमारी है यहाँ पर धान का ब्लास्ट, या इसे झुलसा भी कहा जाता है। ये आपको पत्तियों के ऊपर धब्बे नजर आ रहे होंगे, ये इस तरह से पत्तियों में झुलसे हुए से धब्बे नजर आते हैं। फफूंद जनित रोग है, कवक जनित रोग है। रोगजनक का नाम है पायरिकुलेरिया ओराइजी। इसका डिटेल वैसे हम पैथोलॉजी में देखेंगे, पर अभी यहाँ पर धान हम पढ़ रहे हैं तो धान के प्रमुख रोग पढ़ लेते हैं। इसका सबसे अच्छा उपाय है प्रतिरोधी किस्में, जया वाला राशि, जया वाला राशि ये प्रतिरोधी किस्में हैं। किसके लिए? तो धान का जो ब्लास्ट है या झुलसा रोग है उसके लिए। चलिए आगे बढ़ता हूं दूसरी बीमारी की तरफ। धान का ये जो है पत्तियों का भूरा धब्बा रोग, ब्राउन स्पॉट, रोगजनक है हेलमिंथोस्पोरियम ओराइजी। ये बहुत ही खतरनाक बीमारी है, समझ गए। हम बात करते हैं कि भाई 1943 में जो बंगाल का अकाल था, बंगाल का अकाल बड़ा फेमस अकाल था, The great Bengal famine कहा जाता है। ये जो अकाल पड़ा था, लाखों लोगों की मृत्यु हुई थी, वो इसी कवक फफूंद के कारण हुआ था, इसी रोग के कारण हुआ था। समझ गए? ऐसे ही एक और अकाल बड़ा फेमस है 1845 में आयरलैंड का अकाल जो आलू में आया था, बट वो हम उधर जब आलू पढ़ेंगे तब बात की जाएगी। यहाँ पर हम बंगाल का अकाल देख रहे हैं, ये इसी बीमारी के कारण आया था। प्रतिरोधी किसमें है? I R आठ और जया। I R आठ जया प्रतिरोधी किसमें है? इसके अलावा दो फफूंदनाशी इसमें बड़े फेमस है, डाइथेन जेड अठहत्तर और डाइथेन एम पैंतालीस। ढाई किलोग्राम मात्रा लेना है, एक हज़ार लीटर पानी में घोलकर छिड़काव कर सकते हैं इस रोग से बचने के लिए। चलिए आगे बढ़ें तो आखिरी बीमारी है हमारी धान की बैक्टीरियल ब्लाइट। अब बैक्टीरियल है, जीवाणु है, तो याद रखना जेंथोमोनास जैसे ही आ जाए समझ जाना ये क्या है, तो जीवाणु। ओराइजी मतलब धान की बात है, तो धान में बैक्टीरियल ब्लाइट जेंथोमोनास ओराइजी जो जीवाणु है इसके कारण होता है। इसमें हमको क्या करना है, बोने से पहले ही हमारे को सेरेसोन से बीज उपचार करना है या गर्म जल उपचार देना है। बावन से चौवन डिग्री सेल्सियस वाले गर्म पानी में 30 मिनट के लिए बीजों को भिगोएंगे, उसके बाद बुआई करेंगे। प्रतिरोधी किस्मों की बात करें तो गोविंद प्रसाद ये किस्में हैं, इनसे भी हम अगर लगाएंगे तो ये रोग से बचा जा सकता है। तो ये हमने यहाँ पर धान की बीमारियां देखी। धान के बारे में आपको बहुत सारी बातें मैंने बताई हैं। आने वाले लेक्चर में मैं धान की जो किस्में हैं और इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी आपके लिए लेकर उपस्थित होऊंगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि वीडियो से आपको बहुत अच्छी जानकारी मिली होगी जो परीक्षा में आपके काम आने वाली है। आगे भी ऐसी वीडियो मैं आप तक पहुंचा सकूं, इसलिए Mgci के यूट्यूब चैनल से जुड़े रहें और Mgci का एप्लीकेशन भी आप डाउनलोड कर लें और हमारे ऑफिस में भी आप संपर्क इन सब चीज़ों के लिए कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों।